बीते बुधवार यानी 14 जून को एक बड़ा नाव हादसा हुआ जिसमें 300 से ज्यादा पाकिस्तानी मारे गए हैं और इस नाव में सवार 500 से ज्यादा लोग अब तक लापता बताए जा रहे हैं। दरअसल ग्रीस के समुद्री तट से 75 किलोमीटर दूर एक पाकिस्तानी नागरिकों से भरी नाव पलट गई जिसमें 750 से ज्यादा लोग सवार थे। मिल रही जानकारी के मुताबिक ये लोग अवैध तरीके से यूरोप में घुसपैठ करने की कोशिश कर रहे थे और इस दौरान घुसपैठियों से भरी ये नाव अपना रास्ता भटक गई और ये नाव इटली के बजाय ग्रीस पहुंच गई। आपको बताएं तो पाकिस्तान में इस वक्त जो हालात हैं उसकी वजह से पाकिस्तान के लोग लगातार दूसरे देशों में भागने की कोशिश कर रहे हैं। जिनके पास पैसा है, संसाधन है, वो वैध तरीके से, लेकिन जिनके पास कुछ नहीं है वो इन्हीं अवैध तरीकों से दूसरे देशों में जाने की कोशिश कर रहे हैं।